नमस्कार दोस्तों लोगसबा चुनाव के चलते उत्यप्रदेश में छटे चुरण की 14 लोगसबा सीटों के लिए 25 मई को मतदान होगा मुखे निर्वाचन अधिकारी नवदीब रिन्वा ने बताया कि 23 मई की शाम 6 बजे से छटे चलन के लिए चुनाव प्रचार और प्रसार संबंदी समस्त गति वीदियो और अभियानों पर प्रतिबंद लग जाएगा और चुनाव प्रचार की अवदी समाप होने के बाद इन निर्वाचन छेतरों में सभी राजनितिक दल के बहारी कारे करता हो वो पदधिकारियों की मौजूद की प्रतिबंदित रहेगी उत्यपरदेश की 14 लोगसभा सीटों के लिए 162 प्रतियाशी चुनाव मैदान में हैं जिन में 146 पुरुष तथा 16 महिला प्रतियाशी हैं छटे चरण में सुल्तानपुर, प्रताबगड, फूलपुर, इलाबाद, अम्बेडकर नगर, श्रावस्ती, दूमरिया गंज, भस्ती, संत कबीर नगर, लाल गंज, आजमगड, जौनपुर, मचली शहर, बदोही लोगसभा सीटे शामिल है वही इन 14 लोगसभा सीटों में 12 समानने वर की सीटे हैं जबकि 2 सीटे आरक्षे इस सीट में कई दिगगत चुना मैदान में हैं इनमें 8 बार की सांसत मेनका गंधी, धर्मेंद्र यादव, दिनेश लाल यादव, मिरहुआ, जगदंबिका पाल और लाल जी वर्मा जैसे न मेनका गंधी यहां से 8 बार की सांसत रह चुकी हैं और इस बार अगर वो चुनाव जीती हैं तो उनका नाम उन चंद सांसतों की लिस्ट में शामिल हो जाएगा जो 9 बार सांसत का प्रतिनिद्ध कर चुकी है, सपा से यहां राम, भुवाल, निशाद और बसपा से समाज में हर तबके में पकड़ मानी जाती है, प्रताफगर लोगसभा सीट कुंडा के विदायक राजव भहिया के प्रभाव की सीट मानी जाती है, राजव भहिया ने इस बार अपने समर्थकों से स्वतंत्र होकर वोट देने को का है, लेकिन सूतर के मताबिक उनके प्रभी में भी उन्हें अखले इशादत के साथ देखा, बीजेपी ने सीट से मौझूदा सांसत संगमलाल गुपता को टिकेट दिया जबके सपा की ओर से स्पी सिंग पतेल मैंदान में, ये भाजपा के लिए काफी हॉट सीट मानी जाती है, लेकिन उनुक्रिया पतेल की बातों के बाद इस seat पर आजो भाया ने बीजेपी के विरोध में प्रचार करना शुरू कर दिया है हाला कि वह इतना स्वतंत्र होकर नहीं बोल रहे हैं पर उनकी जो समर्ता है यहों जम कर प्रचार कर रहे हैं फूलपूर लोगसभा सीट बीजेपी ने मौझुदा सांसत केसरी देवी पटेल का टिकेट कार कर प्रवीन पटेल को तारा है प्रवीन पटेल फूलपूर विधान सभा से तीन बार विधायक रहे चुके हैं सभा की ओर से अमरनात मौरे ने मौरे से उनकी कड़ी टकर मिल र विरासत के नाम पर जन समर्थन जुटाने की कोशिश में लगे हुए हैं। सपा के राम शिरोमणी वर्मा से हैं। संद कबीर नगर लोगसभा सीट पर बीजेपी और सपा के बीच सीधी टकर है। प्रमी निशाद कैबिनेट मंतरी संजन इशाद के बेटे हैं। सपा के पपो निशाद से हैं। मचली शहर लोगसभा सीट से बीजेपी ने दो बार सांसद रहे चुके बीपी सरोच और फिर तीन बार सांसद रहे तूफानी सरोच की बेटी प्रिया सरोच को उमीदवार बनाया है। बसपा की ओर से क्रिपा शंकर सरोच चुनाव में हैं। नली तेश, पती, तृपाठी चुनाव मेंदान में है जबकि बीजेपी से विनोद कुमार बिंद चुनाव मेंदान में हैं। अभी के लिए फिलाल बस इतना ही मुझे दीजिए इजाज़ा चुनाव से जोड़ी सबी बड़ी अपडेट के लिए देखते रहें क्लिके लिए धन्याव